आज के इस वीडियो में हम लोग आधुनिक हिंदी साहिती के एक बहुत ही महत्वपूर्ण कभी की काभिगत विस्यस्ताओं पर बात करेंगे जी हाँ आज हम लोग गजानन मादब मुक्ती बोथ की काभिगत विस्यस्ताओं पर बात करेंगे तो विशे को शुरू करने से पहले नमस्कार दोस्तों देशिस सागर विश्वकर्मा और आप सभी का मेरे Way to Learning SP चैनल में बहुत बहुत स्वागत है तो आज हम लोग मुक्ती बोद की काभिगत विश्यस्ताओं पर बात करेंगे जैसा कि मैंने आप से पहले भी कहा है कि कि किसी भी काभिगत विश्यस्ताओं को लिखने से पूर्व हमें प्रस्ताओना लिखना होता है तो हम लोग प्रस्तावना के तोर पर मुक्ति बोध के हलकी से जीवन परिच्चे उनकी प्रमुक रचनाए आधी आधी को हम उनकी प्रस्तावना में लिखेंगे तो मुक्ति बोध चायाबाद के ऐसे कभी है जिन्होंने चायाबाद से काबिय रचनाय प्रारम की और प्रगति बाद प्रियोग बाद वो नई कविता तक काबिय लिखी उनका पूरा नाम गजानन मादब मुक्ति बोध है वे हिंदी साहित्य के प्रमुक कभी आलोचक, निम्बंदकार, कहानिकार तता उपन्यासकार है उनका जन 13 नवेंबर 1927 में सोयपूर नामक अस्तान में हुआ जो मध्य प्रदेश में स्थिर है उनके पिता का नाम माधवराव मुक्ति बोध तथा माता का नाम पारवती बाई है मुक्ति बोध सचिनादन हिरानन वाजसायन अगे द्वारा जो संपादितार सब्तक के पहले कभी है मुक्ति बोत की कविता मनुस्य की असीमता आत्म संगर्स और राजनेतिक चेतना से सम्रिद्ध होती है उनकी प्रमुक कविता अन्हेरे में एक अंतर कथा कहने दो उन्हें जो ये कहते हैं भूरी भूरी खाक धूल चांद का मूँ टेड़ा आदी आदी है उनकी मृत्यू 11 सिप्टेंबर 1964 में हुआ उनका जीवन काफी संगर्स में रहा सायद इसलिए भी इन्हें एक चेतर में काम्या भी न मिलने के कारण हर चेतर में लिखा कहा जाता है कि उनके पिता जो है वे पूलिस में कारिय करते थे जिस कारन उनकी तबादला होते रहती थे और यही वो कारन है कि मुक्तिowe की सिऩट्छा चेतर में बी उनको कई कठिनाईयों का सामना करना पड़ा अब तक जो हमने लिखा इसको हम मुक्ति बोद के काविगत विश्यस्ताओं में जो हम प्रस्तावना लिखेंगे प्रस्तावना के तोर पर हम लिख सकते हैं अब आगे हम मुक्ति बोद की काविगत विश्यस्ताओं को एक-एक कर देखेंगे वो भी बिल्कुल उधारन सहित तो चलिए उनकी काविगत विश्यस्ताओं को एक-एक कर देखने का प्रियास करते हैं उनकी काविगत विश्यस्ताओं में हम सबसे पहले लिख सकते हैं अन्धेरे के महा कवी या फिर इसको हम बिंदू दे सकते हैं अन्धेरा का चीतरन उनकी कविता में देखा गया कि उन्होंने अन्धेरा को अपने कविता में अधिक महत्व दिया है यह अन्धेरा उनके कवित का टेकनिक नहीं थी नहीं वह उनकी गुप्त पीडाओं का कारण थी अपीतु यह अंदकार यथार्थ था समाज का यथार्थ वह समय और समाज अंदकार में था जिसका चित्रन मुक्ति बोद्ध ने अपने काव्य में किया इस काभियगत विश्यष्टाओं में इस बिंदु में अगर हम उधारण लिखेंगे तो हम लिख सकते हैं उगलता गगन घन अंधकार खो रहा दिसा का ज्यान तो उधारण में आप इतना लिख देंगे तो प्रियाप्थ हो जाएगा उनकी दूसरी काव्यगत विसेस्ताएं हैं छोटे छोटे वाक्यांस मुक्ति बोध ने अपने काव्य में छोटे छोटे वाक्यांसों का प्रियोग कर अपने कथ्य को प्रभावसाली बना दिया है उनकी कविताएं जो है वे छोटे छोटे पंक्तियों में होती थी वाक्यांज में होती थी परंतु छोटे होते हुए भी उसमें विस्त्रित अर्थ समाहित होती थी तो इस पर अगर हमें उधारन लिखना होगा तो हम लिख सकते हैं सहर्च स्विकार है समवेदन तुम्हारा है दोस्तों आपको ये लिखित रूप भी प्रदान हो रहा है लेकिन मेरी आपसे ये गुजारिस है कि पहले आप इस वीडियो को कम्प्लीट देख ले नेक्स टाइम आप वीडियो को पोस्ट कर इस किन सोट ले सकते हैं या फिर अपने राइटिंग में इसको लिख सकते हैं लेकिन सबसे पहले वीडियो को कम्प्लीट लेख ले चीजों को समझ ले उनकी तीसरी काव्यकत विश्यस्ताएं हैं विचारों का आवेग मुक्ति बोध अपने विचारों को तीबृता के साथ प्रकट करते हैं इसमें व्यंग की जलग भी दिखलाई परती है इस द्रिष्टी में हम उनकी कविता भूरी भूरी खाग धूल को देख सकते हैं तो यहां मैंने उधारन नहीं दिया तो आप चाहे तो भूरी भूरी खाग धूल से किसी व्यंग आत्मक या फिर विचारों का आवेग वाले पंक्तियों को उठाकर आप उधारन के तोर पर लिख सकते हैं उनकी अगली काव्यकत विचेस्ताएं है यथार्त वादी यथार्त का चीतरन या फिर यथार्त वादी कवी मुक्ति बोद एक यथार्त वादी कवी के रूप में भी जाने जाते हैं यथार्थ चीतरण उनकी काविय की सबसे वड़ी विसेस्ताव में से एक है तो यहां अगर आप उधारण लिखेंगे तो आप लिख सकते हैं वे आते होंगे लोग जिन्हें तुम दोगे देना ही होगा पूरा हिसाब अपना सब का मन का जन का दोस्तों यह बहुत ही सुन्दर उधारण है इसमें यथार्थ का चीतरण हुआ है उनकी पांचवी काविय कत विसेस्ताए है मुहावरों का प्रियोग ऐसा माना जाता है कि मुक्ति बोद की भासाए सकती उनके मुहावरों का प्रियोग में छिपी है मुहावरों के प्रियोग ने उनकी कविताओं को एक नई जान फूग दी नारायन मौर्य के अनूसार मुक्तिबोद की काब्य भासा की बहुत बड़ी सक्ती है मुहावरों का प्रियोग जैसे उधारन सहीत आप देख सकते हैं हार का बदला चुकाना जमाना साब का काटा, जिंदगी के जोल, दिल की बस्ती उजाड़ना आदी आदी तो इस प्रकार के मुहावरों का प्रियोग उन्होंने अपने काब्य में किया है तो ये उनकी कविता की एक विस्थाओं में से एक है उनकी छटी काब्यगत विस्थाओं है व्यंग सेली का प्रियोग मुक्तिबोध की कविताओं में व्यंग आतमक देखी जा सकती है व्यंग और यथार्थ एक दूसरे से जुड़ा होता है जहां यथार्थ का चितरन करना होता है वहाँ व्यंग करना ही पड़ता है अर्थात मुक्ति बोद यथार्दवार्दी कभी थे उनकी कविताओं का एक विशेस्ता व्यंग आत्मक सेली भी रही है उधारन साइथ आप लिख सकते हैं अजीब जिन्दगी है बेवकूफ बनने की खातिर ही सब तरप अपने को लिये लिये फिरता हूँ और ये देख देख बड़ा मजा आता है मैं ठगा जाता हूँ तो ये उनकी वियंग आत्मक सेली है उनकी सात्वी काविकत विशेस्ताएं है विशेस्त कावियसिल्प मुक्ति बोद ने अपनी समवेदना और ज्ञान के अनुसार एक विशेस्त कावियसिल्प का भी निर्माण किया है उनकी अगली काविकत विशेस्ताएं है आत्म संगर्स के कवी कवी का पूरा जीवन संगर्स मैस से भरा पड़ा रहा जिसकी जलक उनकी कविताओं में दिखाई पड़ती है तो आत्म संगर्स के कवी के उधारन में अगर हम लिखे तो हम लिख सकते हैं पर उसके मन में बेठा वो जो समझोता कर सका नहीं जो हार गया यद्यवी अपने से पर लड़ते लड़ते ठका नहीं उनकी अगली काविकत विस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् विचाधहरा उनके यथाथ को चीत्रित करता है उन्हों ने अंधेरा चांद आदी जैसे प्रतिकों को अपनाया तता काभिय लिखी अब उनकी कलापक्ष पर बात करते हैं अलंकार विधान मुक्तिबोद की कविता अलंकार युक्त है उन्होंने सर्वता नवीन उपमानों का प्रियोग किया है उत्प्रेक्षा मुस्कराता चांद क्यों धर्ती पर तो ये उत्प्रेक्षा अलंकार का उधारन है वही अनुप्रास अलंकार आधी आधी अलंकारों का भी उनके काब्य में चितरण देखी जा सकती है अगली उनकी कलापक्ष च छंद रहित कविता, मुकती बोध ने अपनी कविता को चंदों के बंधन से नहीं बांदा उनके काव्य में भाव का सहज प्रियोग है अतव उसे चंद मुक्त कवी के रूप में प्रस्तूत करते हैं जैसे उधारन ममता की बादल की मनराती कोमलता भीतर मन को पिरोती है मुक्ति बोत की काव्य की भासा की बात करे तो मुक्ति बोत को प्राय दुरहू कभी माना जाता रहा है उनकी भासा पर उबढखाबडपन अंगड़नपन और सब्द बहुलता का आरोप लगाया जाता है उनकी भासा में, उनकी कविताओं में मुहावरों का प्रियोग हुआ है उन्होंने चंद रहित कविता का प्रियोग किया है तो यही वो कारण है कि उनकी भासा वैसे तो हिंदी ही थी लेकिन उनकी भासाओं में ये सब आरोप लगाया जाता है तो इस तरह से हमने मुक्ति बोत की कावियगत विश्यस्ताओं को complete किया मैंने बहुत ही सोट में आपको मुक्ति बोत की कावियगत विश्यस्ताओं को बताया है अगर आप किसी भी परिक्षा में मात्रे इतना लिख देंगे तो काफी होगा एक्जाम के point of view से गहराई के साथ पड़े तो मुक्ति बोत की और बहुत सारी कावियगत विश्यस्ताओं है उनकी कविता लिखने की और बहुत सारी qualities विश्यस्ताओं प्रवर्तियां है तो उसको अगर हम विस्तार से मुक्ति बोत पर हम अगर रिसर्च करेंगे मुक्ति बोत की विश्यस्ताओं को जानेंगे तो हम विश्यस्ताओं जान सकते हैं लेकिन एक्जाम के point of view से अगर आपको मुक्ति बोत की कावियगत विश्यस्ताओं लिखने को कही जाए तो आप इत्ता लिख देंगे तो परियाप्त हो जाएगा मैं अंति में आप सब इससे छमा चाहता हूं मैं बहुत दिनों से वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूं क्योंकि मैं जहां पर वीडियो बनाता था उस जगह पर कुछ समस्या चल रही है तो मैं वहाँ नहीं बना पा रहा हूं तो बहुत जल्दी मैं अपने लिए एक स्टोडियो तयार करने वाला हूं फिर मैं बहुत जल्दी ही कंटिन्यू बैसिस पे वीडियो दालूंगा तो लास्टली आपसे ये रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे अब तक तो आपने कर दिया होगा अगर नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करना बैल आइकन को दबाना ना भूले वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करें और अगर कुछ पूछना हो तो कमेंट भी कर सकते हैं तो बहुत जल्दी अन्य कभी की काविकत विस्सताओं के साथ आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए जैहीन जैभारत नमस्का